Hello everyone, welcome to exam orbit classes. आज की क्लास में डिस्कस करेंगे 20 मार्च से लेकर 27 मार्च तक का most important current affairs. Friends, अगर आप लोग किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये क्लास आप सभी के लिए बहुत ही यूज़फुल रहने वाली है। तो बने रहिए क्लास के लास्ट तक, क्लास को एक बार शेयर जरूर कर दीजिए। चलिए डिस्कस करेंगे फर्स्ट क्वेश्चन। नीति आयोग के निर्यात तैयारी सूचकांक 2021 में शीर्ष पर कौन सा राज्य है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए गुजरात। आइए डिस्कस कर लेते हैं इसके बारे में। गुजरात नीति आयोग के निर्यात तैयारी सूचकांक 2021 में सबसे ऊपर है। इसके बाद क्रमशः दूसरे और तीसरे स्थान पर महाराष्ट्र और कर्नाटक है। इसका उद्देश्य निर्यात क्षमता और प्रदर्शन के मामले में राज्यों की तैयारी का आकलन करना है। अब डिस्कस करेंगे नीति आयोग के बारे में। नीति आयोग का गठन 1 जनवरी 2015 में योजना आयोग के स्थान पर किया गया। नीति आयोग का मुख्यालय नई दिल्ली में है। वर्तमान अध्यक्ष हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी, जबकि उपाध्यक्ष है राजीव कुमार और सीईओ है अमिताभ कांत। फ्रेंड्स, अगर आप लोग पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें, जिससे आप लोगों को क्लास का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाएगा। अगला क्वेश्चन रिवीजन करेंगे। 2050 तक शुद्ध शून्य कार्बन उत्सर्जन लक्ष्य निर्धारित करने वाला पहला दक्षिण एशियाई शहर कौन सा बना है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी मुंबई। मुंबई का लक्ष्य 2070 तक शुद्ध शून्य उत्सर्जन तक पहुंचने के भारत के लक्ष्य से 20 साल आगे है। इस लक्ष्य में 2030 तक ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन में 30% की कमी और 2040 तक 44% की कमी भी शामिल है। अब डिस्कस कर लेते हैं आगामी परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण पॉइंट। भारत कब तक शुद्ध शून्य कार्बन उत्सर्जन के अपने लक्ष्य को हासिल कर लेगा? तो फ्रेंड्स याद रखना है 2070 तक। भारत ने किस वर्ष तक ऊर्जा स्वतंत्र बनने का लक्ष्य निर्धारित किया है? 2047 तक। सूर्य पर एनर्जी किससे बनती है? नाभिकीय संलयन द्वारा। दुनिया का पहला ऊर्जा द्वीप कौन बनाएगा? डेनमार्क। अब आप लोग जल्दी से कमेंट्स बॉक्स में बताइए कि डेनमार्क की कैपिटल क्या है। विश्व का कौन सा देश पवन चक्कियों की भूमि कहलाता है? नीदरलैंड। एशिया का सबसे बड़ा सोलर ट्री कहाँ पर है? दुर्गापुरा, पश्चिम बंगाल में। केंद्र सरकार ने किस वर्ष तक कृषि क्षेत्र में डीजल को अक्षय ऊर्जा से बदलने का लक्ष्य रखा है? 2024 तक। टाटा स्टील ने CO2 capture के लिए भारत का पहला प्लांट कहाँ चालू किया है? जमशेदपुर में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे।
पैंतीसवां सूरजकुंड अंतर्राष्ट्रीय शिल्प मेले का आयोजन कहाँ किया जा रहा है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए, हरियाणा में। आइए डिस्कस कर लेते हैं इस मेले के बारे में। इसका आयोजन हरियाणा के फरीदाबाद में 19 मार्च से 4 अप्रैल तक किया जाएगा। सूरजकुंड मेला स्वयं में एक विशिष्ट आयोजन है क्योंकि यह भारत के हस्तशिल्प, हथकरघा और सांस्कृतिक ताने बाने की समृद्धि एवं विविधता को प्रदर्शित करता है। यह दुनिया का सबसे बड़ा शिल्प मेला है। यह मेला वर्ष उन्नीस सौ सतासी में कुशल कारीगरों की संख्या को बढ़ावा देने हेतु शुरू किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन रिवीजन करेंगे। भारत का पहला digital water data bank aquarium किस राज्य में लॉन्च किया गया है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी, कर्नाटक राज्य में इसे लॉन्च किया गया है। फ्रेंड्स याद रखिएगा, भारत का पहला है। Digital water digital water data bank विभिन्न स्थान संस्थानों से प्राप्त जल डेटा की एक सूची है जो जल के विभिन्न पहलुओं के बारे में विश्वसनीय जानकारी प्रदान करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन रिवीजन करेंगे। वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2022 रैंकिंग रिपोर्ट में फिनलैंड लगातार कौन सी बार पहले स्थान पर रहा है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, कुल पांचवी बार। आइए डिस्कस कर लेते हैं इस रिपोर्ट से related. World happiness report 2022 ranking report में फिनलैंड लगातार पांचवीं बार पहले स्थान पर रहा है, जबकि दूसरे स्थान पर है डेनमार्क। उसके बाद क्रमशः है आइसलैंड और स्विट्जरलैंड। इस रिपोर्ट में भारत ने 136वां स्थान हासिल किया है। पिछली बार भारत इस रैंकिंग में एक स्थान पर था। फ्रेंड्स याद रखिएगा, भारत की रैंकिंग इंपॉर्टेंट है क्योंकि आगामी परीक्षा में पूछी जा सकती है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, किस राज्य सरकार ने भूमि अभिलेखों तक आसान पहुंच सुनिश्चित करने के लिए दिशांक ऐप विकसित किया है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी, कर्नाटक सरकार द्वारा इस ऐप को विकसित किया गया है। दिशांक ऐप को कर्नाटक राज्य रिमोट सेंसिंग एप्लीकेशन सेंटर के भौगोलिक सूचना प्रणाली कार्यक्रम के तहत विकसित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन रिवीजन करेंगे। मिस वर्ल्ड 2021 का खिताब किसने जीता है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए, कैरोलिना बिलावस्का, जो कि पोलैंड की रहने वाली हैं। आइए डिस्कस कर लेते हैं कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट। संयुक्त राज्य अमेरिका की श्री सैनी इस प्रतियोगिता की फर्स्ट रनअप रही हैं, जबकि भारत की तरफ से मनसा वाराणसी ने इस प्रतियोगिता में भाग लिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय भूवैज्ञानिक कांग्रेस का छत्तीसवां संस्करण किस शहर में आयोजित किया गया? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, नई दिल्ली में इसका आयोजन किया गया है।
छत्तीसवां अंतर्राष्ट्रीय भूभौतिकीय कांग्रेस माइंस और पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय, भारतीय राष्ट्रीय विज्ञान अकादमी, बांग्लादेश, नेपाल, श्रीलंका की विज्ञान अकादमियों के बीच एक सहयोग है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, किस देश की सरकार द्वारा सुरेश रैना को स्पोर्ट्स आइकन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो मालदीव की सरकार ने सुरेश रैना को इस पुरस्कार से सम्मानित किया है, जैसा कि आप लोग पिक में देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन रिवीजन करेंगे, फसल विविधीकरण सूचकांक शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए तेलंगाना। आइए डिस्कस कर लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट। तेलंगाना फसल विविधीकरण सूचकांक शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य बन गया है। फसल विविधीकरण सूचकांक के अनुसार तेलंगाना राज्य में 77 किस्मों की फसलों को उगाया जाता है, जिसमें से विविधीकरण के लिए केवल 10 को ही चुना जाता है। यह सूचकांक तेलंगाना राज्य के भविष्य में फसल विविधीकरण के लिए आधार के रूप में काम करेगा। अगला क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, गैर इंटरनेट उपयोगकर्ताओं को डिजिटल भुगतान की पेशकश करने वाली पहली कंपनी कौन सी बन गई है? तो पहली कंपनी बन गई है भारतीय पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड। अब आप लोग मुझे कमेंट्स बॉक्स में बताइए कि वर्तमान में भारत में कितनी कंपनियों को महारत्न का दर्जा प्राप्त है। आपको बता दें कि पिछले हफ्ते आरबीआई गवर्नर द्वारा यूपीआई 123 पे के पे के लॉन्च की घोषणा के बाद बीपीसीएल उपयोग उपभोक्ताओं को अपनी सेवा देने वाली भारत की पहली कंपनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, मणिपुर के मुख्यमंत्री हाल ही में कौन बने हैं? एन बीरेन सिंह। अगला क्वेश्चन है, टीसीएस के नए एमडी और सीईओ कौन बने हैं? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए राजेश गोपीनाथन, जिन्हें आप लोग पिक में देख सकते हैं। टीसीएस की स्थापना 1968 में हुई थी, जबकि मुख्यालय मुंबई महाराष्ट्र में है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, प्रभावी बहुपक्षवाद पर संयुक्त राष्ट्र सलाहकार बोर्ड में किस भारतीय को नियुक्त किया गया है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए जयती घोष, जिन्हें आप लोग पिक में देख सकते हैं। आइए डिस्कस कर लेते हैं इन्हीं से रिलेटेड। भारतीय विकास अर्थशास्त्री जयती घोष को संयुक्त राष्ट्र महासचिव एंटोनियो गुटेरस ने प्रभावी बहुपक्षवाद पर एक उच्च स्तरीय सलाहकार बोर्ड में नियुक्त किया है। घोष को 12 सदस्यीय बोर्ड में नामित किया गया है। वह आर्थिक और सामाजिक मामलों पर संयुक्त राष्ट्र के उच्च स्तरीय सलाहकार बोर्ड की सदस्य भी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, भारत और किस देश के बीच नौवां संयुक्त सैन्य अभ्यास लामितिये 2022 आयोजित किया जा रहा है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी सेशल्स के साथ। आइए डिस्कस कर लेते हैं इस युद्ध अभ्यास के बारे में। इसका आयोजन सेशल्स रक्षा अकादमी सेशल्स में 22 मार्च से 31 मार्च 2022 तक किया जाएगा। इस अभ्यास का उद्देश्य अर्ध शहरी वातावरण में शत्रु बलों के खिलाफ शत्रु बलों के खिलाफ विभिन्न अभियानों के दौरान प्राप्त किए गए अनुभवों को साझा करने और संयुक्त अभियान शुरू करने के लिए क्षमता में वृद्धि करना है। आपको बता दें कि यह द्विवार्षिक प्रशिक्षण कार्यक्रम है। नेक्स्ट क्वेश्चन रिवीजन करेंगे। किस मंत्रालय द्वारा डीप ओशन मिशन लॉन्च किया गया है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय ने इसे लॉन्च किया है। आइए डिस्कस कर लेते हैं कि ये क्या है। पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय द्वारा डीप ओशन मिशन को लॉन्च किया गया है। डीप ओशन मिशन भारत सरकार की ब्लू इकोनॉमी पहल का समर्थन करने हेतु एक मिशन मोड प्रोजेक्ट है। इससे पहले पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय ने ब्लू इकोनॉमी पॉलिसी का मसौदा भी तैयार किया था। भारत के कुल व्यापार का 90 फीसदी हिस्सा समुद्री मार्ग के जरिए होता है। ब्लू इकोनॉमी किसे कहते हैं, डिस्कस कर लेते हैं। समुद्री रास्तों, नए बंदरगाहों और समुद्री सामरिक नीति के जरिए अर्थव्यवस्था को बढ़ावा देना ही ब्लू इकोनॉमी कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। बीसीसीआई सचिव जय शाह का एशियन क्रिकेट काउंसिल के अध्यक्ष के तौर पर कार्यकाल बढ़ा दिया गया है। वह अब किस साल तक एससीसी के अध्यक्ष बने रहेंगे? तो फ्रेंड्स याद रखेंगे 2024 तक। जय शाह को आप लोग पिक में देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। किस भारतीय महिला तेज गेंदबाज 200 वनडे मैच खेलने वाली दूसरी महिला क्रिकेटर बन गई हैं? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए झूलन गोस्वामी, जिन्हें आप लोग पिक में देख सकते हैं। आइए डिस्कस कर लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट। भारतीय महिला तेज गेंदबाज झूलन गोस्वामी 200 वनडे मैच खेलने वाली दूसरी महिला क्रिकेटर बन गई हैं, जबकि पहली कौन है? मिताली राज। आपको बता दें कि 19 मार्च 2022 को ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ मैच में उतरने के साथ ही उनतालीस वर्षीय झूलन ने यह उपलब्धि हासिल की है। नेक्स्ट क्वेश्चन रिवीजन करेंगे। आम आदमी पार्टी के नेता भगवंत मान ने किस राज्य के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली है? तो उसका राइट आंसर है ऑप्शन ए पंजाब के मुख्यमंत्री के रूप में इन्होंने हाल ही में शपथ ली है। नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे।
भारत और किस देश की नौसेनाओं के बीच अभ्यास डस्टलिक शुरू हुआ है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए, उज्बेकिस्तान की नौसेना के साथ। आइए डिस्कस कर लेते हैं इस अभ्यास के बारे में। भारतीय सेना और उज्बेकिस्तान सेना के बीच अभ्यास डस्टलिक नामक संयुक्त प्रशिक्षण अभ्यास का तीसरा संस्करण 22 से 31 मार्च 2022 तक उज्बेकिस्तान में आयोजित किया जाएगा। डस्टलिक का अंतिम संस्करण मार्च 2021 में रानीखेत यानी कि उत्तराखंड में आयोजित किया गया था। अब डिस्कस कर लेते हैं उज्बेकिस्तान के बारे में। मैप में आप लोग उज्बेकिस्तान की लोकेशन देख सकते हैं। राजधानी ताशकंद है। वर्तमान राष्ट्रपति हैं शवकत मिर्जियोएव, जबकि मुद्रा है उज्बेकिस्तान सोम। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वुमन ट्रांसफॉर्मिंग इंडिया अवार्ड्स के पांचवें संस्करण का आयोजन किसने किया है? तो फ्रेंड्स याद रखेंगे नीति आयोग के द्वारा इसका आयोजन किया गया है। आज़ादी का अमृत महोत्सव के हिस्से के रूप में भारत की आज़ादी के 75 साल पूरे होने का जश्न मनाने के लिए डब्ल्यूटीआई पुरस्कारों को सशक्त और समर्थ भारत की दिशा में उनके योगदान के लिए 75 महिलाओं को सम्मानित किया गया है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, ढोल उत्सव या ढोला जात्रा महोत्सव किस राज्य में मनाया गया है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए, पश्चिम बंगाल राज्य में इस उत्सव को मनाया गया है। डिस्कस कर लेते हैं इस उत्सव के बारे में। पश्चिम बंगाल राज्य में ढोल उत्सव या ढोल जात्रा महोत्सव रंगों का त्योहार मनाया गया है, जो बसंत के मौसम की शुरुआत का प्रतीक है। पश्चिम बंगाल की राजधानी कोलकाता है। वर्तमान राज्यपाल जग जगदीप धनखड़ हैं, जबकि मुख्यमंत्री हैं ममता बनर्जी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, उत्तराखंड के नए मुख्यमंत्री कौन बने हैं? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए पुष्कर सिंह धामी, जिन्हें आप लोग पिक में देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, किस राज्य को नरसिंह पेट्टई नागस्वरम के लिए भौगोलिक संकेत टैग प्रदान किया गया है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए तमिलनाडु को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्पोर्ट्स स्टार एसएस अवार्ड में प्रतिष्ठित स्पोर्ट्समैन ऑफ द ईयर 2022 का पुरस्कार किसने जीता है? तो फ्रेंड्स याद रखना है नीरज चोपड़ा ने, जिन्हें आप लोग पिक में देख सकते हैं। आइए डिस्कस कर लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट। नीरज चोपड़ा का संबंध किस खेल से है? भाला फेंक से। वहीं महिला वर्ग में मीराबाई चानू ने sports women of the year 2022 का पुरस्कार जीता है। इनका संबंध भारोत्तोलन खेल से है। अब डिस्कस कर लेते हैं अन्य पुरस्कार विजेताओं की सूची।
वर्ष 2022 की सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी का पुरस्कार दिया गया है लवलीना बोरगोहन को, जिनका संबंध है मुक्केबाजी से। 2022 के पैरा एथलीट महिला का पुरस्कार दिया गया है अवनी लेखरा को। विशेष मान्यता पुरस्कार दिया गया है प्रमोद भगत को, जिनका संबंध किस खेल से है? पैरा बैडमिंटन से। 2022 के सर्वश्रेष्ठ महिला खिलाड़ी टीम खेल का पुरस्कार दिया गया है सबिता को, जबकि पुरुष खिलाड़ी टीम खेल का पुरस्कार दिया गया है रुपिंदर पाल सिंह को। लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड 2022 का से सम्मानित किया गया है अजीत पाल सिंह को, जो कि भारतीय हॉकी टीम के पूर्व कप्तान हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस कर लेंगे। एशले बार्टी ने मात्र 25 साल की उम्र में किस खेल से संन्यास ले लिया है? तो फ्रेंड्स याद रखना है टेनिस से इनका संबंध है, यानी कि राइट आंसर होगा ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन रिवीजन करेंगे। किस देश ने ब्रिक्स टीका अनुसंधान एवं विकास केंद्र लॉन्च किया है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए, भारत द्वारा इसे लॉन्च किया गया है। आइए डिस्कस कर लेते हैं इसी के बारे में। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर मनसुख मांडविया द्वारा ब्रिक्स टीका अनुसंधान एवं विकास केंद्र लॉन्च किया गया है। यह केंद्र टीके के विकास और अनुसंधान के क्षेत्र में ब्रिक्स देशों के लाभों को एक साथ जोड़ने में मदद करेगा, जो ब्रिक्स देशों की संक्रामक बीमारियों को नियंत्रित करने और उनसे बचने की क्षमता को बढ़ावा देगा। आपको बता दें कि भारत द्वारा डब्ल्यू एच ओ की पैंसठ से सत्तर प्रतिशत वैक्सीन आवश्यकताओं को पूरा किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। कार्बन न्यूट्रल फार्मिंग को शुरू करने वाला पहला भारतीय राज्य कौन सा बना है? तो इसका राइट आंसर है option A Kerala. Next question revision करेंगे। सक्षम जो हाल ही में खबरों में रहा, किस सशस्त्र बल का अपतटीय गश्ती पोत है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी भारतीय तटरक्षक बल का। पिक में सक्षम को आप लोग देख सकते हैं। आइए डिस्कस कर लेते हैं आगे भारतीय तटरक्षक बल के बारे में। भारतीय तटरक्षक बल की स्थापना 1 फरवरी 1977 में की गई थी। वर्तमान महानिदेशक हैं बीरेंद्र सिंह पठानिया, जबकि मुख्यालय है नई दिल्ली में। यह रक्षा मंत्रालय के तहत काम करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन रिवीजन करेंगे। आईक्यू एयर 2021 विश्व वायु गुणवत्ता रिपोर्ट के अनुसार दुनिया का, दुनिया की सबसे प्रदूषित राजधानी कौन सी है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी नई दिल्ली। डिस्कस कर लेते हैं आगे कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट। आईक्यू एयर की 2021 की विश्व वायु गुणवत्ता रिपोर्ट के अनुसार नई दिल्ली को लगातार दूसरे वर्ष दुनिया की सबसे प्रदूषित राजधानी शहर का दर्जा दिया गया है। नई दिल्ली के बाद है ढाका, एनजमेना, दुशांबे और मस्कट शीर्ष पांच सबसे प्रदूषित राजधानी शहर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे।
इंडियन सुपर लीग 2022 का खिताब किसने जीता है? तो उसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, हैदराबाद एफसी ने इसे जीत लिया है। किसे हराकर? केरला ब्लास्टर को हराकर। आपको बता दें कि हैदराबाद एफसी का यह पहला इंडियन सुपर लीग खिताब है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस शहर में विलोपी भारत गैलरी का उद्घाटन किया गया है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए, कोलकाता, पश्चिम बंगाल में। इसका उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा किया गया है। यह गैलरी स्वतंत्रता संग्राम में क्रांतिकारियों के योगदान और ब्रिटिश औपनिवेशिक शासन के प्रति उनके प्रतिरोध को प्रदर्शित करती है। अगला क्वेश्चन रिवीजन करेंगे, किस संगठन ने सतह से सतह पर मार करने वाली ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल का सफल परीक्षण किया है? डीआरडीओ ने। डीआरडीओ ने इसका परीक्षण किया है अंडमान निकोबार द्वीप समूह से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, डिस्कस कर लेते हैं एक बार ब्रह्मोस मिसाइल के बारे में। ब्रह्मोस क्या है? एक सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल है जिसका निर्माण भारत और रसिया ने मिलकर किया है। ब्रह्मोस का नाम दो हिस्सों यानी ब्रह्म और मोस से बना है। ब्रह्म यानी कि ब्रह्मपुत्र नदी और मोस यानी कि रसिया की मोस्कोवा नदी है। यह दुनिया की सबसे तेज एंटीशिप क्रूज मिसाइल है। ब्रह्मोस मिसाइल ध्वनि गति से लगभग तीन गुना तेज उड़ान भर सकती है। डिस्कस कर लेते हैं डीआरडीओ के बारे में। डीआरडीओ का फुल फॉर्म है रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन। डीआरडीओ की स्थापना उन्नीस सौ अट्ठावन में हुई थी। मुख्यालय नई दिल्ली में है और वर्तमान अध्यक्ष है doctor G Satish Reddy. Next question revision करेंगे, राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने गुजरात में किस नौसेना पोत को प्रतिष्ठित राष्ट्रपति ध्वज प्रदान किया है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए आईएनएस बलसुरा को। अगला क्वेश्चन है, बिम्स्टेक शिखर सम्मेलन 2022 की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो उसका राइट आंसर है ऑप्शन बी श्रीलंका। 30 मार्च को श्रीलंका के कोलंबो में आयोजित होने वाले पांचवें बिम्स्टेक शिखर सम्मेलन का उद्घाटन श्रीलंका के राष्ट्रपति गोतबाया राजपक्षे द्वारा किया जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, भारत सरकार ने किस वर्ष तक 220 नए हवाई अड्डे बनाने का लक्ष्य रखा है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए 2025 तक। आपको बता दें कि सरकार ने नागरिक उड्डयन उद्योग को भारत की अर्थव्यवस्था का एक महत्वपूर्ण घटक बताते हुए 2025 तक 220 नए हवाई अड्डों के निर्माण का लक्ष्य रखा है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, भ्रष्टाचार विरोधी हेल्पलाइन किस राज्य सरकार द्वारा शुरू की गई है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी, पंजाब राज्य सरकार ने हाल ही में इसे जारी किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पद्म विभूषण प्राप्त करने वाले पहले पैरा एथलीट कौन बने हैं? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए देवेंद्र झाझड़िया, जिन्हें आप लोग पिक में देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन रिवीजन करेंगे, किस बैंक ने को ब्रांडेड क्रेडिट कार्ड के लिए IPL team Chennai Super Kings के साथ साझेदारी की है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए आईसीआईसीआई बैंक के द्वारा हाल ही में साझेदारी की गई है। इस कार्ड का नाम Chennai Super Kings ICICI bank credit card रखा गया है। अगला क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, किस देश ने यूक्रेन के साथ जारी संघर्ष में पहली बार हाइपरसोनिक मिसाइल का इस्तेमाल किया है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी रसिया। जैसा कि आप लोगों को ज्ञात है कि अभी रसिया और यूक्रेन के बीच चल रहा है युद्ध। तो फ्रेंड्स, हमने पूरे वीक का करंट अफेयर रिवीजन कर लिया। आज की क्लास आप लोगों को कैसी लगी कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। साथ ही क्लास को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। आज की क्लास हमारी यही समाप्त होती है। Thank you, thank you so much.